हेलो प्यारे बच्चों, welcome to Nexa classes. सबसे पहले मैं आपको बेस्ट विशेस देना चाहूंगा क्योंकि टेंथ क्लास में आ गए हो, बोर्ड की क्लास है तो बहुत अच्छे से आपको प्रिपरेशन करनी है। मैं आपका फुल एंड फुल सपोर्ट करूंगा जिससे आपके hundred out of hundred marks आ सकें। आप भी चैनल को सपोर्ट करना, जो भी एग्जाम से रिलेटेड इंफॉर्मेशन होगी, जो भी आपके सब्जेक्ट से रिलेटेड इंफॉर्मेशन होगी वो आपको इस चैनल पे मिलती रहेगी। तो सबसे पहले अगर हम देखें चैप्टर नंबर फर्स्ट जो है हमारा वो है रियल नंबर्स। अब यहाँ पे जो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट आता है वो क्या है, use Euclid division algorithm to find the H C F of these numbers. अब एच सी एफ निकालना तो हमने प्रीवियस क्लासेज में सीखा था, बट यहाँ पे आपको आते ही एक नई टर्म देखने को मिल गई, यूक्लिड डिवीजन एल्गोरिथम। अब जो ये यूक्लिड डिवीजन एल्गोरिथम है इसका एक्चुअल जो नेम होता है बच्चों वो होता है यूक्लिड डिवीजन लेमा। मतलब शॉर्ट फॉर्म में अगर मैं इसकी बात करूं तो इसको ई डी एल भी कहते हैं, ई डी एल मेथड भी बोल सकते हैं, यूक्लिड डिवीजन लेमा भी बोल सकते हैं, या फिर यूक्लिड डिवीजन एल्गोरिथम भी बोल सकते हैं। तो सबसे पहले समझेंगे हम कि इसका एक्चुअल मीनिंग होता क्या है, किस तरीके से हम इसका यूज करते हुए एच सी एफ निकालते हैं। सबसे पहले क्या होता है, मान लेते हैं हम लेट हमारे पास कोई भी दो पॉजिटिव इंटीजर है, A and B are positive integer. अब इन दो इंटीजर्स का हमें क्या निकालना होता है, एच सी एफ, ए और बी का। अब यहां पे क्या आता है, सबसे पहले हमें क्या करना होता है, इन दोनों नंबर्स में से हम ग्रेटर नंबर को आइडेंटिफाई करते हैं कि दोनों नंबर में सबसे बड़ा नंबर कौन सा है। ए जो मान लिया हमने क्या है, ग्रेटर देन बी है, तो ए और बी के बीच में एक रिलेशन लाई करता है, वो क्या होता है, A is equal to B Q plus R. इस रिलेशन को ही हम कहते हैं यूक्लिड डिवीजन लेमा या यूक्लिड डिवीजन एल्गोरिथम। अब ये रिलेशन बनता कैसे है वो देख लेते हैं। अब हमारे पास यहां पे क्या है, ए ग्रेटर देन बी है, तो हमें क्या करना होता है बच्चों, ए को हम डिवाइड करेंगे किससे, बी से। बड़ी वैल्यू को हम क्या करेंगे, स्मॉल वैल्यू से डिवाइड करेंगे। अब बी से डिवाइड करेंगे तो यहां पे क्या आ जाएगा हमारा, कुछ ना कुछ कोशिएंट आएगा, और यहां पे हमारा क्या आएगा, कोई ना कोई रिमाइंडर are आएगा। अब इसकी हेल्प से हम इस रिलेशन को लिखते हैं कैसे, ध्यान से देखो। अगर आप कोई भी डिवीजन करते हो तो उसके अंदर क्या होता है, जो यहां पे लिखा जाता है वो क्या होगा, जो ए की पोजीशन पे है उसको क्या कहेंगे हम, डिविडेंड, जिसको डिवाइड किया जाता है। और जिससे हम डिवाइड करते हैं वो क्या होता है हमारा, डिवाइजर, ये चीज भी आपको पता है। और यहां पे जो आता है हमारा वो क्या आएगा, कोशिएंट, ये चीज भी पता है सर हमें। और डिवाइड होके जो लास्ट में रिजल्ट बचता है उसको हम क्या बोलते हैं, रिमाइंडर। तो यहां पे क्या आ जाएगा हमारे पास, ये आ गया रिमाइंडर। अब इनकी शॉर्ट फॉर्म इसको कंपेयर कर लो इसके साथ, इन दोनों को क्या करेंगे आपस में कंपेयर। तो हमारा जो एक्चुअल रिलेशन होता है डिवीजन का वो क्या होता है बच्चों, ध्यान से देखो। जो डिविडेंड होता है हमारा वो किसके इक्वल होता है हमारा, डिवाइजर multiply by quotient और प्लस में क्या होता है हमारा रिमाइंडर होता है। ये चीज आपको पता है। अब देखो डिवाइडेंड क्या था इस वाले में, यहां पे a था तो a is equal to divisor क्या था, किससे डिवाइड किया था हमने, b से, तो b multiply quotient क्या था हमारा q, plus में रिमाइंडर क्या था हमारा r, तो a is equal to क्या बन गया हमारा b q plus r। यही चीज होती है हमारी यूक्लिड डिवीजन एल्गोरिथम, इसका ही हमें यूज करना है। अब बात आती है कि ये जो r होता है हमारा रिमाइंडर, इसकी वैल्यू कहां से कहां लाई करती है, वो चीज आपको मोस्ट इंपोर्टेंट है सीखनी। बस जो हमारा रिमाइंडर होगा वो always greater than equal to zero होगा और लेस देन क्या होगा b के। ये मोस्ट इंपोर्टेंट कंडीशन है, आपको ध्यान रखनी है। जो रिमाइंडर होगा वो हमेशा क्या करेगा, b से स्मॉल होगा, मतलब जिससे हमने डिवाइड किया है डिवाइजर से स्मॉल होगा, और जीरो के इक्वल भी हो सकता है और जीरो से बड़ा भी हो सकता है। ये कंडीशन ध्यान रखनी है। अब एक और बात आती है कि हम ई डी एल मेथड का कब तक यूज करते रहेंगे किसी भी क्वेश्चन के ऊपर। जब तक हमारा रिमाइंडर जो है वो जीरो ना आ जाए तब तक हम क्या करेंगे, ई डी एल मेथड को यूज करते रहेंगे एच सी एफ निकालने के लिए। वो किस तरीके से यूज होगा चलिए देखते हैं अपने क्वेश्चंस पे। सबसे पहला क्वेश्चन क्या है हमारा, फर्स्ट पार्ट में हमें जो नंबर दे रखे हैं वो दे रखे हैं one thirty five and two twenty five. इन दोनों नंबर्स के ऊपर हमें क्या करना है, ई डी एल मेथड का यूज करते हुए एच सी एफ निकालना है। सबसे पहला स्टेप मैंने क्या बताया था, दोनों नंबर्स में से ग्रेटर नंबर हम सेलेक्ट कर लेंगे। तो हमारा यहाँ पे क्लियरली दिखाई दे रहा है टू ट्वेंटी फाइव जो है वो ग्रेटर देन है वन थर्टी फाइव। क्लियर है, कोई दिक्कत नहीं। नेक्स्ट स्टेप क्या होगा हमारा, जो ग्रेटर नंबर होता है उसको हम डिवाइड करेंगे। टू ट्वेंटी फाइव को किससे डिवाइड करेंगे बच्चों, स्मॉलर नंबर से। अब वन थर्टी फाइव वन जा क्या हो गया वन थर्टी फाइव, और यहां पे रिमाइंडर अगर मैं देखूं तो टू ट्वेंटी फाइव में से वन थर्टी फाइव गया तो कितना आया नाइंटी। क्लियर है। अब इसको हमें क्या करना है, a is equal to B Q plus a is equal to B Q plus R की फॉर्म में राइट डाउन करना है। तो क्या हो जाएगा यहाँ पे, a क्या होता है, जो भी हमारा डिविडेंड है वो क्या है two twenty five is equal to यहाँ पे वन थर्टी फाइव क्या है हमारा डिवाइजर, मल्टीप्लाई कोशिएंट कितना बच्चों वन, प्लस में रिमाइंडर क्या है हमारा नाइंटी। इस फॉर्म में हमने लिख दिया। अब यहां पे देखेंगे हम क्या है, r जो है not equal to zero है, रिमाइंडर जो है हमारा वो क्या है जीरो के इक्वल नहीं आया है। तो हमें क्या करना है, यूक्लिड डिवीजन एल्गोरिथम को दोबारा यूज करना है। कैसे यूज होगा, इस वन थर्टी फाइव को ले आओ नीचे, अब जो नाइंटी हो जाएगा वो हो जाएगा हमारा डिवाइजर और वन थर्टी फाइव हो जाएगा हमारा डिविडेंड।
अब नाइंटी से हम क्या करेंगे, एक सौ पैंतीस को डिवाइड करेंगे तो क्या आ जाएगा, नाइंटी वन जा नाइंटी और रिमाइंडर क्या बचेगा हमारा पैंतालीस। अब इसके ऊपर हम क्या करेंगे, ई डी एल मेथड को अप्लाई करेंगे। तो यहां पे क्या आ जाएगा हमारा one thirty five is equal to ninety multiply, किससे मल्टीप्लाई किया, कोशिएंट अब क्या है वन, प्लस में रिमाइंडर क्या है पैंतालीस। अब भी हमारा रिमाइंडर जो है वो क्या है forty five not equal to zero. अब भी रिमाइंडर जीरो नहीं आया तो हमें ई डी एल मेथड को दोबारा फिर यूज करना है। कैसे करेंगे, इस नाइंटी को ले आओ नीचे, अब नाइंटी हो जाएगा हमारा क्या डिविडेंड और पैंतालीस क्या हो जाएगा हमारा डिवाइजर। पैंतालीस टू जा क्या हो जाएगा बच्चों अब हमारा नाइंटी और रिमाइंडर क्या आ गया जीरो। तो अब इसको हम दोबारा से ई डी एल मेथड की फॉर्म में लिखेंगे तो कैसे लिखा जाएगा, यहाँ पे डिवाइड डिविडेंड क्या है अब नाइंटी इक्वल टू डिवाइजर क्या है पैंतालीस मल्टीप्लाई टू प्लस में रिमाइंडर हो गया हमारा जीरो। अब यहां पे रिमाइंडर क्या आ गया हमारा जीरो। अब जिस पॉइंट पे भी हमारा रिमाइंडर जीरो आ जाए उस टाइम पे जो भी हमारा डिवाइजर होगा बच्चों वही क्या कहलाएगा हमारा एच सी एफ। तो यहां पे क्या लिखेंगे हम, H C F of one thirty five and two twenty five is forty five. ये हो जाएगा हमारा आंसर। I hope समझ में आ गया किस तरीके से करना है। बाकी सेकंड पार्ट करेंगे वहां से और डाउट क्लियर हो जाएंगे और थर्ड पार्ट में तो I think doubt रहेगा ही नहीं। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं इसका सेकंड पार्ट। सेकंड पार्ट में हमें क्या दे रखा है, यहां पे हमें टू नंबर्स they रखे हैं वन नाइंटी सिक्स और सेकंड नंबर क्या दे रखा है हमें thirty eight thousand two hundred twenty. अब सबसे पहला स्टेप क्या था, हमने दोनों नंबर में ग्रेटर नंबर देखना है। तो हमारे पास क्या है thirty eight thousand two hundred twenty जो है वो ग्रेटर है वन नाइंटी सिक्स से। ये काम हो गया। अब जो ई डी एल हमारा फॉर्मूला होता है वो हम राइट डाउन कर देंगे। ए is equal to क्या होता है बच्चों, बी क्यू प्लस में आर के इक्वल होता है। नेक्स्ट स्टेप क्या होता है, जो भी ग्रेटर वैल्यू है उसको हम क्या करेंगे स्मॉलर वैल्यू से डिवाइड। तो thirty eight thousand two hundred twenty इसको हम वन नाइंटी सिक्स से डिवाइड करेंगे। अब यहां पे ध्यान से देखो इस वाले क्वेश्चन में अगर मैं बताऊं यहां पे वन नाइंटी सिक्स को वन नाइंटी फाइव से अगर मैं मल्टीप्लाई करता हूं तो दोनों की मल्टीप्लीकेशन क्या होती है thirty eight thousand two hundred twenty होती है। यहां पे फर्स्ट स्टेप में ही हमारा रिमाइंडर क्या आ जाएगा बच्चों, जीरो आ जाएगा। ठीक है, अब इसको हम क्या करेंगे ई डी एल की फॉर्म में लिखेंगे। ए क्या होता है हमारा यहाँ पे डिविडेंड और बी क्या होता है हमारा डिवाइजर। तो इसको हम ई डी एल की फॉर्म में राइट डाउन कर लेते हैं। तो यहां पे क्या आ जाएगा मेरे पास thirty eight thousand two hundred twenty is equal to B की वैल्यू क्या है वन नाइंटी सिक्स मल्टीप्लाई कोशिएंट क्या है हमारा वन नाइंटी फाइव प्लस में रिमाइंडर क्या बचा है हमारा जीरो। अब यहां पे क्या लिख देंगे, remainder is equal to zero, so H C F of Thirty eight thousand two hundred twenty and one ninety six is क्या होता है हमारा एच सी एफ। जिस भी डिवाइजर पे रिमाइंडर जीरो आ जाए वही क्या कहलाता है हमारा एच सी एफ। तो वन नाइंटी सिक्स क्या हो जाएगा यहाँ पे एच सी एफ हो जाएगा। तो यहाँ पे एच सी एफ क्या आ गया मेरा one ninety six. This is the answer. ये तो बिल्कुल सिंपल सा काम था, एक स्टेप में ही हमने क्लियर कर लिया। नेक्स्ट देखते हैं इसका थर्ड पार्ट क्या है। थर्ड पार्ट में हमें दे रखे हैं two numbers eight sixty seven and two double five. तो यहाँ पे थर्ड पार्ट देखते हैं किस तरीके से हम सोल्व आउट करेंगे। Eight sixty seven and two double five, these are two numbers. तो सबसे पहला काम क्या होता है बच्चों, दोनों में ग्रेटर नंबर हम सिलेक्ट करेंगे। क्या है एट सिक्सटी सेवन जो है ग्रेटर है टू डबल फाइव के। पहला काम फिनिश हो गया। दूसरा हमें ए डी एल का अपना फॉर्मूला लिखना है। ए is equal to क्या होता है बी क्यू प्लस में आर। ये बात भी क्लियर है। अब हम क्या करेंगे, जो ग्रेटर वैल्यू है उसको स्मॉलर वैल्यू से डिवाइड करेंगे। तो एट सिक्सटी सेवन को हम टू डबल फाइव से डिवाइड करते हैं। अब यहां पे टू डबल फाइव की थ्री से मल्टीप्लाई करूं तो मेरे पास हो जाएगा सेवन सिक्सटी फाइव। अब यहां पे एट सिक्सटी सेवन में से सेवन सिक्सटी फाइव को अगर सब्ट्रैक्ट करता हूं तो क्या आ जाएगा वन जीरो टू। तो इसको बस हम क्या करेंगे, ई डी एल की फॉर्म में राइट डाउन करेंगे। अब ए की वैल्यू क्या है हमारी एट सिक्सटी सेवन, तो यहां पे क्या हो गया eight sixty seven is equal to B की वैल्यू क्या है हमारा डिवाइजर टू डबल फाइव, ये लिख दिया हमने, मल्टीप्लाई कोशिएंट क्या है थ्री और प्लस में रिमाइंडर क्या है बच्चों वन जीरो टू। अब यहां पे रिमाइंडर जो है हमारा not equal to zero है, तो not equal to zero है तो हमें क्या करना पड़ेगा, इन दोनों के ऊपर, इसके ऊपर भी और इसके ऊपर भी दोबारा ई डी एल मेथड लगाना पड़ेगा। कैसे लगेगा, जो भी हमारा ग्रेटर नंबर होता है उसी को डिवाइड करते हैं। तो टू डबल फाइव और वन जीरो टू में बड़ा वैल्यू, बड़ी वैल्यू कौन सी है टू डबल फाइव, तो इसको लेके आते हैं हम अब नीचे। तो यहां पे लिया है हम इसको टू डबल फाइव को वन जीरो टू से डिवाइड करेंगे तो क्या हो जाएगा वन जीरो टू टू जा टू जीरो फोर। अब रिमाइंडर की अगर मैं बात करूं तो यहां पे क्या आ गया रिमाइंडर मेरा फिफ्टी वन। अब इसको लिख देते हैं ई डी एल की फॉर्म में, तो क्या हो जाएगा यहां पे मेरे पास two double five is equal to one zero two multiply quotient है हमारा टू प्लस में रिमाइंडर है क्या फिफ्टी वन। यहां पे भी रिमाइंडर जो है not equal to zero आया है, तो हमें क्या करना पड़ेगा, दोबारा से हमें ई डी एल मेथड अप्लाई करना पड़ेगा। किस किस के ऊपर, अब वन जीरो टू के ऊपर और फिफ्टी वन के ऊपर। अब वन जीरो टू को क्या करेंगे, नीचे ले आएंगे, ये आ गया वन जीरो टू इक्यावन की मल्टीप्लीकेशन किससे करें कि एक सौ दो आ जाए, टू से, तो इक्यावन टू जा हो गया एक सौ दो। अब यहां पे रिमाइंडर कितना आ गया बच्चों, जीरो आ गया हमारा। तो जहां पे भी रिमाइंडर जीरो आ जाता है उस टाइम पे जो भी हमारा डिवाइजर होता है वो क्या होता है, H C F of two number. तो इसको हम ई डी एल की फॉर्म में लिखेंगे तो कैसे लिखा जाएगा, one zero two equal to fifty one क्या है डिवाइजर, मल्टीप्लाई कोशिएंट क्या है टू, प्लस में रिमाइंडर क्या आ गया जीरो। तो यहां पे क्या लिखेंगे हम, as remainder equal to zero, so H C F of eight sixty seven and two double five is क्या हो जाएगा, डिवाइजर क्या था लास्ट डिवाइजर हमारा इक्यावन, तो इसका एच सी एफ क्या आ गया हमारा इक्यावन। This is the answer. I hope clear, question समझ में आ गया होगा, ई डी एल मेथड समझ में आ गया होगा। ध्यान रखना क्योंकि आगे क्वेश्चंस में भी ये यूज होगा। क्लियर है। नेक्स्ट देखते हैं अपना क्वेश्चन नंबर टू क्या है। क्वेश्चन नंबर टू की स्टेटमेंट देखें कि क्या दे रखी है। Show that any positive odd integer is of the form six q plus one, six q plus three और six q plus five where q is some integer. यहां पे क्या कहा है उसने कि कोई भी अगर ओड पॉजिटिव इंटीजर हो तो उसको क्या हम six q plus one, six q plus three, six q plus five के रूप में लिख सकते हैं, ये हमने दिखाना है। ठीक है, ध्यान क्या रखना है, यहां पे एक चीज मेंशन की है, ओड पॉजिटिव इंटीजर होना चाहिए ओनली। तो कैसे करेंगे चलिए देखते हैं। सबसे पहले हम क्या करेंगे, यहां पे let a positive a odd positive number या फिर ओड पॉजिटिव इंटीजर, हम क्या करते हैं कोई ओड पॉजिटिव इंटीजर एज्यूम कर लेते हैं, वो क्या है हमारे पास ए। उसके बाद ध्यान से देखो हमारी जो फॉर्म दे रखी है बच्चों, क्या दे रखी है, सिक्स क्यू प्लस वन, कोई भी एक उठा लो। इसको अगर मैं कंपेयर करूं a is equal to b q plus r से, किससे कंपेयर करूं, a is equal to b q plus r, ये क्या होता है हमारा ई डी एल मेथड। तो यहां से b की वैल्यू क्या आ गई हमारी सिक्स, क्लियरली नजर आ रही है b की वैल्यू क्या है हमारी सिक्स। तो यहां पे क्या लिखेंगे हम, value of b is equal to क्या हो जाएगी हमारी सिक्स हो जाएगी। तो यहां पे अब हम क्या लिखेंगे, by E D L Euclid division lemma, क्या होता है a is equal to b q plus r, इस फॉर्म में होता है। अब a की वैल्यू क्या है हमारी, a ही है, तो a is equal to b की वैल्यू क्या है बच्चों सिक्स, और इंटू में q plus में r। ये बात क्लियर हो गई, कोई दिक्कत नहीं है यहाँ पे।
अब आपको पता है ई डी एल मेथड के अंदर जो रिमाइंडर होता है हमारा ये वाला, इसकी जो वैल्यू होती है वो कहां से कहां लाई करती है, जीरो से ग्रेटर देन इक्वल टू और लेस देन क्या होती है, बी। मैंने बताया था स्टार्टिंग में ही कि रिमाइंडर की वैल्यू मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसका इंटरवल आपको पता होना चाहिए कि हमेशा रिमाइंडर क्या होगा, बी से छोटा होगा और जीरो से बड़ा भी होगा या इक्वल भी हो सकता है। तो यहां पे रिमाइंडर की वैल्यू देखो बच्चों क्या होगी, zero less than equal to r less than b की वैल्यू क्या थी हमारी, ये रही सिक्स। तो हमारे जो आर की पॉसिबल वैल्यूज हैं वो क्या हो सकती हैं, यहां पे लिखेंगे possible values of possible value of r कौन कौन सी होंगी बच्चों, जीरो भी हो सकती है क्योंकि यहां पे इक्वल टू का साइन है, वन भी हो सकती है, टू भी हो सकती है, थ्री भी हो सकती है, फोर भी और फाइव भी। सिक्स नहीं होगी क्योंकि यहां पे क्या है, इक्वल टू का साइन नहीं है। तो रिमाइंडर की पॉसिबल वैल्यू है हमारी zero, one, two, three, four और फाइव। अब यहां पे देखो उसने क्या कहा था, ओनली पॉजिटिव ओड इंटीजर आपको लेने हैं। तो यहां पे क्या लिखेंगे हम, ओड वैल्यूज ऑफ are कौन कौन सी हैं, वन, थ्री और फाइव, ये तीन वैल्यू हैं ओनली ओड वैल्यूज। तो इनके बेसिस पे यहां पे क्या लिखेंगे हम, case first, case first when r is equal to क्या हो, वन हो। जब रिमाइंडर की वैल्यू क्या हो बच्चों, वन हो, तो हमारा ए डी एल मेथड क्या कहता है, a is equal to क्या होगा, बी क्यू प्लस are. तो यहां पे a is equal to क्या आ गया, b की वैल्यू क्या थी सिक्स क्यू प्लस में रिमाइंडर क्या लिया है हमने, वन लिया है, तो सिक्स क्यू प्लस वन होगा। सेकंड केस में क्या हो जाएगा हमारा, when remainder is equal to क्या हो हमारा, थ्री हो, तो a is equal to क्या हो जाएगा हमारा, बी क्यू प्लस are की फॉर्म में, a is equal to b की वैल्यू लिखेंगे सिक्स क्यू प्लस में रिमाइंडर क्या हो जाएगा हमारा, थ्री हो जाएगा। क्लियर हो गया। When r is equal to क्या हो, फाइव हो, तो हमारा क्या हो जाएगा, a is equal to b q plus r means a is equal to six q plus में रिमाइंडर की वैल्यू क्या रखेंगे हम, फाइव। तो अब ध्यान से देखो, जो भी हमने ओड पॉजिटिव इंटीजर मानना था a, वो किस रूप में आया है हमारा, यहाँ पे पहला जो आया है सिक्स क्यू प्लस वन के रूप में आया है, second six q plus three के रूप में आया है और थर्ड जो आया है वो सिक्स क्यू प्लस फाइव के फॉर्म में आया है। यही चीज हमने क्या करनी थी, शो ऑफ करनी थी। तो यहां पे क्या लिख देंगे हम लास्ट में, हेंस, यहां पे लिखेंगे हम hence Our odd positive integer, positive integer जो हमने a माना था, is in the form of in the form of six q plus one, six q plus three और सिक्स क्यू प्लस फाइव, इस फॉर्म का होगा। बस ये चीज दिखानी थी। अब ध्यान से सुनो, यहां पे रटना नहीं है कुछ भी, रट्टाफिकेशन नहीं करनी है। अगर मान लो बच्चों एग्जाम में पूछ ले, यहां पे पॉजिटिव ओड इंटीजर की जगह इवन इंटीजर लिखा मिल जाए आपको, तो क्या करोगे? सर ऐसा क्वेश्चन तो हमने किया ही नहीं। ये नहीं सोचना है, क्या सोचना है आपको, इवन इंटीजर बोला है तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे जो रिमाइंडर की वैल्यूज हैं वो इवन वैल्यू पिक कर लेंगे। कौन कौन सी, जीरो, टू और फोर। इनके बेसिस पे हम देख लेंगे कि हमारा जो ओड ये इवन पॉजिटिव इंटीजर है वो किस रूप में आ जाएगा, six q, six q plus two और सिक्स क्यू प्लस फोर के फॉर्म में हो जाएगा। बस ये काम करना है। I hope question clear, समझ में आ गया होगा कंसेप्ट। नेक्स्ट मूव ऑन करते हैं अपने क्वेश्चन नंबर थर्ड के ऊपर। क्वेश्चन नंबर थर्ड क्या है, an army contingent of six one six members is to march behind an army band of thirty two members in a parade. यहां पे क्या कहा है, टोटल आर्मी के अंदर मेंबर्स कितने हैं, सिक्स हंड्रेड सिक्सटीन, और एक बैंड आर्मी बैंड के अंदर कितने आदमी होंगे, यहां पे थर्टी टू होंगे। तो the two groups are to march in the same number of columns, what is the maximum number of columns in which they can march. तो यहां पे देखो क्या कहा है, एक जो बैंड होगा हमारा, जैसे आपने देखा होगा आर्मी की जो परेड चलती है उसके अंदर क्या होता है, एक ग्रुप होता है। टोटल हमारे पास कितने आर्मी पर्सन है, सिक्स वन सिक्स है, और एक ग्रुप के अंदर आपको क्या दिखा रखा है यहाँ पे थर्टी टू मेंबर्स होने चाहिए। तो what is the maximum number of column, तो मैक्सिमम नंबर ऑफ कॉलम कितने आदमियों की, कितने पर्सन्स की बन सकती है, वो हमने फाइंड आउट करनी है। ठीक है, अब जहां पे भी आपको मैक्सिमम, हाईएस्ट या फिर ग्रेटर ये वर्ड मिल जाए, उस टाइम पे हमें क्या करना होता है क्वेश्चन के अंदर बच्चों, एच सी एफ फाइंड आउट करना होता है, क्योंकि एच सी एफ का मतलब क्या होता है, हाईएस्ट कॉमन फैक्टर। समझ में आ गई बात, क्लियर है? तो यहां पे ध्यान से देखो बच्चों, टोटल जो मेंबर्स हैं हमारे वो लिख लेंगे एक बार हम। तो यहां पे क्या लिखेंगे हम, टोटल मेंबर्स। टोटल मेंबर्स हमारे पास कितने हैं, सिक्स वन सिक्स हैं, और आर्मी बैंड के अंदर कितने हैं, ग्रुप के अंदर हमारे थर्टी टू मेंबर्स होने चाहिए। तो यहां पे क्या लिखेंगे, members in parade, members in parade वो कितने होंगे बच्चों हमारे थर्टी टू मेंबर्स होंगे। तो हमें यहां पे फाइंड आउट क्या करना है, H C F of six one six और थर्टी टू। अब जो इनका एच सी एफ होगा वही क्या आ जाएगा हमारा मैक्सिमम नंबर ऑफ कॉलम्स आ जाएंगे, जिसमें सिक्स वन सिक्स पीपल्स क्या कर सकते हैं, मार्च कर सकते हैं। तो अब एच सी एफ निकालना आपको इजीली आता है, किससे, ई डी एल मेथड से। सबसे पहले क्या करना है, यहाँ पे सिक्स वन सिक्स जो है ग्रेटर देन है किससे, थर्टी टू से। और हमारा ई डी एल का फॉर्मूला क्या होता है, A is equal to B Q plus R, यही तो फॉर्मूला होता है। नेक्स्ट टाइम में क्या करना होता है हमें, जो ग्रेटर वैल्यू है उसको हम क्या करते हैं, स्मॉलर वैल्यू से डिवाइड करते हैं। तो थर्टी टू से इसको डिवाइड करेंगे तो ये कितने पे जाएगा, थर्टी टू वन जा ये नाइनटीन पे जाएगा। नाइनटीन की और थर्टी टू की मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आ जाएगा सिक्स जीरो एट। अब यहाँ पे रिमाइंडर देखते हैं कितना आ गया, एट आ गया। तो इस पूरी की पूरी कंडीशन को हम क्या करेंगे, यूक्लिड डिवीजन एल्गोरिथम के रूप में लिख देंगे। तो यहाँ पे क्या आ गया हमारा, ए की वैल्यू क्या है सिक्स वन सिक्स जिसको डिवाइड किया है, डिवाइजर क्या है हमारा बी थर्टी टू, कोशिएंट क्या है हमारा नाइनटीन, प्लस में रिमाइंडर क्या है एटीन। अब यहाँ पे रिमाइंडर जो है बच्चों वो क्या है, not equal to zero. तो हमें क्या करना पड़ेगा, दोबारा फिर हमें यहाँ पे ई डी एल मेथड अप्लाई करना पड़ेगा थर्टी टू और एट के ऊपर। अब थर्टी टू को हम क्या करेंगे, नीचे लेके आएंगे, ये आ गया थर्टी टू, तो एट फोर जा थर्टी टू हो गया। अब यहाँ पे रिमाइंडर क्या आ गया मेरा जीरो। इसको भी ई डी एल की फॉर्म में लिखेंगे हम, तो क्या हो जाएगा यहाँ पे मेरा thirty two equal to eight multiply quotient क्या है बच्चों फोर, प्लस रिमाइंडर क्या है जीरो। अब यहां पे क्या लिखेंगे हम, as remainder equal to zero, so H C F of six one six and thirty two is, divisor कौन सा है जिसपे हमारा रिमाइंडर जीरो आया है एट, तो यहां पे एच सी एफ भी क्या हो जाएगा एट हो जाएगा। तो यहां पे मैक्सिमम नंबर ऑफ कॉलम क्या आ जाएंगे हमारी, तो यहां पे क्या करेंगे हम, they can march, they can march in eight columns. क्या हो जाएगा, एट कॉलम्स के अंदर वो क्या कर सकते हैं, मार्च कर सकते हैं। ये हो गया हमारा आंसर। बिल्कुल सिंपल था। सिक्स वन सिक्स और थर्टी टू का हमें क्या करना है, एच सी एफ निकालना है। क्यों निकालना है, क्योंकि यहाँ पे मैक्सिमम नंबर ऑफ कॉलम पूछी गई है। मिनिमम नंबर ऑफ वर्ड आ जाए, लेस वर्ड आ जाए, कम की बात कर रहा हो तो वहां पे हम एल सी एम फाइंड आउट करते हैं, क्योंकि एल सी एम का मतलब क्या होता है, lowest common multiple. Clear question number third भी। नेक्स्ट मूव ऑन करते हैं अपने क्वेश्चन नंबर फोर के ऊपर।
क्वेश्चन नंबर फोर क्या है, use Euclid division lemma to show that square of any positive integer is either in the form of three m, three m plus one for some integer m। यहां पे क्या कहा है उसने, यूक्लिड डिवीजन लेमा का प्रयोग करना है आपको और क्या दिखाना है, square of any positive integer. अगर किसी आप पॉजिटिव इंटीजर का स्क्वायर करते हो तो वो आपका थ्री एम और थ्री एम प्लस वन की फॉर्म में होगा। समझ में आ गई बात? तो ध्यान से देखो कैसे करेंगे हम इस क्वेश्चन को। सबसे पहले क्या करो, आप एक पॉजिटिव इंटीजर को ही एज्यूम कर लो। तो यहां पे क्या करेंगे हम, let any positive integer, positive integer वो हम क्या कर लेते हैं, एज्यूम कर लेते हैं, वो क्या है हमारा एक स्मॉल ए है। अब हमारा जो फॉर्म होना चाहिए वो किस फॉर्म में होना चाहिए बच्चों, थ्री एम और थ्री एम प्लस वन की फॉर्म में होना चाहिए। यहां पे देखो थ्री क्या है हमारा, किस फॉर्म में होता है Euclid division algorithm, B Q plus R की फॉर्म में। तो अगर मैं यहां पे कंपेयर करूं तो बी की वैल्यू क्या आ गई मेरी, थ्री, तो यहां पे क्या हो जाएगी, वैल्यू ऑफ बी क्या हो गई हमारी, थ्री हो गई। ये चीज क्लियर हो गई। अब हमारी जो ई डी एल होता है हमारा यूक्लिड डिवीजन लेमा, वो क्या होता है, a is equal to B Q plus R. Clear बात है। अब जो भी हमारी कंडीशन है उसको हम ई डी एल के रूप में लिखते हैं। तो a is equal to B की वैल्यू क्या है, थ्री क्यू प्लस में आर, और जो ये रिमाइंडर होता है बच्चों वो कहां से कहां लाई करता है हमारा, जीरो के ग्रेटर देन इक्वल टू होता है और लेस देन क्या होता है, बी। अब क्या हुआ है यहां पे remainder, zero less than equal to R less than B की वैल्यू क्या थी, थ्री थी, तो आर की वैल्यू क्या आ गई, जीरो से थ्री के बीच में लाई करेगी हमारी। क्लियर बात है। तो यहां पे हम क्या लिखेंगे, possible values of possible values of remainder R is equal to क्या हो जाएंगी, जीरो हो सकता है, वन हो सकता है और टू हो सकता है, क्योंकि लेस देन थ्री का है, मतलब थ्री से छोटी वैल्यू, थ्री नहीं कहा उसने, क्योंकि यहां पे अगर इक्वल टू का निशान होता, साइन होता, तो हम यहां पे थ्री को भी इंक्लूड करते, बट यहां पे इक्वल टू नहीं है तो हम क्या लेंगे, ओनली जीरो वन और टू इंक्लूड करेंगे। अब ध्यान से देखो यहां पे केस फर्स्ट क्या आता है हमारा, when remainder equal to zero, जब रिमाइंडर की वैल्यू क्या हो, जीरो हो, तो हमारा ई डी एल मेथड क्या कहता है, a is equal to B Q plus R. तो हमारे पास क्या आ जाएगा, a is equal to B की वैल्यू क्या थी, थ्री क्यू प्लस में रिमाइंडर क्या हो जाएगा, जीरो, तो a is equal to किसके आ गया बच्चों, थ्री क्यू के। ये बात समझ में आ गई यहाँ पे। अब ध्यान से देखो a क्या था हमारा, एक पॉजिटिव इंटीजर था, बट क्वेश्चन के अंदर क्या कहा है, square of any positive integer, मतलब अब हमें क्या करना पड़ेगा, इस a का स्क्वायर लेना पड़ेगा। तो यहां पे क्या करेंगे हम, स्क्वायरिंग बोथ साइड।
दोनों तरफ क्या करेंगे हम, स्क्वायर करेंगे, क्योंकि हमें तो पॉजिटिव इंटीजर का स्क्वायर चेक करना है। तो यहां पे स्क्वायर करेंगे तो a का क्या हो जाएगा बच्चों, square is equal to three q का भी हम क्या लेंगे, स्क्वायर। तो a square is equal to किसके आ गया यहाँ पे, नाइन क्यू स्क्वायर आ गया या नहीं आ गया। और इसको मैं क्या लिख सकता हूं, a square is equal to nine को ऐसे लिख सकता हूं थ्री मल्टीप्लाई थ्री इंटू में क्यू स्क्वायर। कोई दिक्कत की बात नहीं है। नाइन को हमने क्या कर दिया यहां पे फैक्टर्स की फॉर्म में लिख दिया थ्री मल्टीप्लाई थ्री। अब यहां पे हम क्या लिख लेंगे, where m is equal to three q square. जो हमारा ये थ्री क्यू स्क्वायर है, अगर इसको मैं m मान लूं, m क्या था हमारा, कोई भी इंटीजर, तो हमारा a square is equal to किस रूप में आ गया बच्चों, किस फॉर्म में आ गया, थ्री एम की फॉर्म में। यही तो दिखाना था मुझे कि अगर मेरे पास कोई भी पॉजिटिव इंटीजर है, अगर उसका स्क्वायर करता हूं तो वो थ्री का मल्टीपल होगा। तो ये क्या आ गया मेरा a square is equal to three m. ये बात क्लियर हो गई। सेकंड केस देखते हैं। केस सेकंड क्या होगा हमारा, when remainder equal to क्या हो, वन हो, क्योंकि जीरो तो हम ले चुके, अब वन पे चेक करते हैं। Remainder is equal to one होगा तो a is equal to क्या हो जाएगा बच्चों, थ्री क्यू प्लस are की वैल्यू क्या हो जाएगी, वन। अब यहां पे भी हमें क्या करना पड़ेगा, स्क्वायरिंग बोथ साइड, दोनों तरफ स्क्वायर करने पर यहां पे करेंगे a का square is equal to three q plus one का स्क्वायर। जिस तरीके से मैं क्वेश्चन करवा रहा हूं ऐसे ही अटेम्प्ट करने हैं, शॉर्टकट नहीं मारना है। शॉर्टकट मारोगे आपके मार्क्स कट जाएंगे, फिर कहोगे सर पूरे मार्क्स नहीं आए। ठीक है, अब यहां पे देखो a square is equal to three q plus one का स्क्वायर का है, मतलब a plus B का होल स्क्वायर हम यहां पे अप्लाई करेंगे। क्या होता है a plus B का होल स्क्वायर, फॉर्मूला लिख रहा हूं मैं, a square plus b square plus two a b. अब a की जगह हम थ्री क्यू पुट कर लेंगे, b की जगह वन पुट कर लेंगे, तो क्या बना हमारे पास यहां पे, थ्री क्यू का स्क्वायर प्लस वन का square plus two a b होता है, तो two into three q into one. तो क्या आ गया, a square is equal to three q का स्क्वायर करेंगे तो नाइन क्यू स्क्वायर, वन का स्क्वायर वन प्लस में टू थ्री जा सिक्स क्यू। अब इसको क्या करो, a square is equal to nine q square plus में सिक्स क्यू और वन को रखो पीछे बैक साइड में। ठीक है, अब यहां पे ध्यान से देखो नाइन क्यू स्क्वायर और सिक्स क्यू में से क्या कॉमन आ रहा है बच्चों, a square is equal to three common आ रहा है, अंदर क्या बच गया थ्री क्यू स्क्वायर प्लस में टू क्यू और यहां पे बच गया हमारा वन।
अब क्या करो, यहाँ पे जो three q square plus two q है उसको आप क्या कर लो, m के इक्वल एज्यूम कर लो। तो यहाँ पे क्या लिखेंगे हम, m equal to three q square plus two q. अगर ये क्या हो, कोई भी m integer हो, तो हमारा a square is equal to किसके इक्वल आ गया, थ्री एम प्लस वन। तो यहां पे क्या आ गया दूसरा मेरा, किसी भी पॉजिटिव इंटीजर का square three m plus one की फॉर्म में आ गया। ये भी कंडीशन समझ में आ गई। अब एक और कंडीशन बच गई, जब रिमाइंडर हमारा क्या हो, टू हो, उसको भी देख लेते हैं। अब यहां पे क्या लेंगे हम, when r is equal to two हो, रिमाइंडर टू भी तो पॉसिबल हो सकता है हमारा इस केस में। तो यहां पे क्या आ जाएगा हमारा, a is equal to b q plus r। तो a is equal to क्या हो गया, b की वैल्यू क्या थी हमारी थ्री क्यू प्लस में रिमाइंडर क्या हो गया टू। तो यहां पे भी हम क्या लेंगे, स्क्वेयरिंग बोथ साइड, क्योंकि क्वेश्चन में हमें बोला हुआ है, तो स्क्वेयरिंग बोथ साइड करेंगे तो यहां पे ये स्क्वायर हो गया और थ्री क्यू प्लस टू का भी स्क्वायर लेंगे। a का स्क्वायर किया तो a square is equal to three q का स्क्वायर करेंगे तो थ्री क्यू का स्क्वायर प्लस टू का स्क्वायर प्लस में क्या आ जाएगा, टू ए बी होता है, तो two into three q into two. Clear. देखते हैं a square is equal to किसके आ गया, थ्री क्यू का स्क्वायर करेंगे तो नाइन क्यू स्क्वायर प्लस में टू का स्क्वायर क्या हो गया बच्चों फोर, प्लस में टू टू जा फोर थ्री जा फोर थ्री जा हो गया ये ट्वेल्व क्यू। आगे देखते हैं a square is equal to, यहां पे क्या है मेरे पास नाइन क्यू स्क्वायर है, तो इसको क्या लिखूंगा मैं nine q square, twelve q को आगे ले आता हूं ट्वेल्व क्यू, और फोर को क्या लिख सकता हूं मैं बच्चों थ्री प्लस वन लिख सकता हूं, कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। अब इन तीन टर्म्स में से देखो क्या कॉमन आ रहा है, थ्री कॉमन आ रहा है, a square is equal to three common ले लिया, यहाँ पे क्या आ गया थ्री क्यू स्क्वायर, फिर यहाँ पे फोर क्यू और यहां से थ्री बाहर चला गया तो वन, और ये प्लस में वन अलग से रह गया। अब यहां पे क्या कर लेंगे हम, m is equal to क्या हो जाएगा हमारा थ्री क्यू स्क्वायर प्लस में फोर क्यू प्लस वन, इसको हमने क्या मान लिया पूरे को m के इक्वल, तो a square is equal to क्या आ गया हमारा थ्री एम प्लस वन। तो यहां से भी हमारा क्या आ गया, square of any positive integer is in the form of three m plus one. बस यही चीज हमें दिखानी थी, हैंड्स प्रूव, ये आपको शो करना था। कोई भी दिक्कत लगे आप मुझसे पूछें, मैं आपकी हेल्प जरूर करूंगा, टेंशन मत लेना किसी भी बात की। आपको मैंने व्हाट्सएप नंबर भी दे रखा है कम्युनिटी पे, तो वहां से भी जाके आप मुझसे डाउट पूछ सकते हैं। जो भी वीडियो में डाउट लगे वो आप मुझे मार्क करके भेज दो, मैं जरूर हेल्प करूंगा। मैं ये चाहता हूं कि मेरे द्वारा पढ़ाए हुए स्टूडेंट्स के hundred out of hundred marks आए। आप भी चैनल को सपोर्ट कीजिए, अपने क्लासमेट्स को बताइए, क्योंकि कर भला तो हो भला। ये मत सोचना कि मुझे सी, मैंने सीख लिया क्यों मैं दूसरे को सीखने दूं, ठीक है। अब देखते हैं इसका लास्ट क्वेश्चन क्या है।
Last question हमें दे रखा है यहाँ पे, use Euclid division lemma to show that the cube of any positive integer is in the form of nine m, nine m plus one और नाइन एम प्लस एट। अब क्वेश्चन नंबर फोर जो था बिल्कुल ऐसा ही क्वेश्चन है ये भी, वहां पे square of any positive integer बोला था, यहाँ पे क्यूब बोला है, बस यही एक डिफरेंस है। तो कैसे करेंगे चलिए देखते हैं। सबसे पहले क्या करेंगे हम बच्चों, यहाँ पे कोई भी एक पॉजिटिव इंटीजर एज्यूम कर लेंगे। तो यहाँ पे क्या लिखेंगे हम, let any positive integer, positive integer वो हमने मान लिया, एज्यूम कर लिया ए, कोई भी और कर सकते हो आप अल्फाबेट जो भी आपका दिल करे। अब हमें किस फॉर्म में दिखाना है, nine m, nine m plus one, nine m plus eight. तो यहां पे क्या हो जाएगा हमारा nine m, nine m plus one और नाइन एम प्लस एट की फॉर्म में। अब बात आती है बी की वैल्यू सेलेक्ट करने की, क्या मानी जाए। तो ध्यान से देखो ये किस फॉर्म में है हमारा, बी क्यू प्लस are. तो एक तो तरीका है बी की वैल्यू क्या हो सकती है बच्चों, नाइन हो सकती है हमारी, ठीक है। दूसरी बात कुछ टीचर्स नहीं बताते हैं, मैं आपको यहां पे बता रहा हूं, हम b की वैल्यू और क्या एज्यूम कर सकते हैं, जिसकी टेबल में नाइन आता हो वो भी हम एज्यूम कर सकते हैं। तो थ्री का मल्टीपल है नाइन, तो हम यहां पे क्या करेंगे, let value of b is equal to क्या मान लेते हैं हम, थ्री मान लेते हैं। अब आपके माइंड में आएगा सर आपने थ्री ही क्यों माना, नाइन क्यों नहीं माना। बच्चों नाइन से भी आंसर आएगा और थ्री से भी आंसर आएगा, हम कोई भी ले सकते हैं, ठीक है। बी की वैल्यू नाइन क्यों नहीं ली वो अभी बता दूंगा मैं आपको। अब यहां पे देखो हमें पता है E D L method, Euclid division lemma क्या होता है, A is equal to B Q plus R के रूप में होता है इस फॉर्म में। तो A is equal to क्या हो गया, बी की वैल्यू क्या है हमारी थ्री क्यू प्लस में आर, और जो आर की वैल्यू होती है वो कहां से कहां लाई करती है बच्चों, लेस देन इक्वल टू क्या होती है जीरो, और ग्रेटर देन क्या होती है हमारी बी तक जाती है। मतलब आर की वैल्यू बी से छोटी होती है और जीरो के इक्वल या ग्रेटर होती है। क्लियर है। अब यहां पे देखो बी की वैल्यू हमने क्या मानी है थ्री, तो हमारी कंडीशन लाई करेगी zero less than equal to R less than three. अब मैं यहां पे अगर मैं पॉसिबल वैल्यूज की बात करूं तो क्या लिखेंगे हम यहां पे, पॉसिबल वैल्यू ऑफ are क्या क्या होंगी, जीरो हो सकता है, वन हो सकता है और टू हो सकता है। ओनली थ्री वैल्यूज हमें यहां पे चेक करनी पड़ेंगी। अगर मान लो बी की वैल्यू नाइन लेते आप तो कंडीशन क्या बनती बच्चों, zero less than equal to R less than nine. तो हमारी जो आर के पॉसिबल वैल्यूज होती क्या होती, zero one two three four up to eight तक, बहुत सारी वैल्यूज हो जाती। इतनी वैल्यू पे चेक करने की जरूरत नहीं है आपको। आप क्या करोगे यहाँ पे जीरो वन टू पे चेक करके ही दिखा देंगे हम। अब भी हमारा nine m, nine m plus one और नाइन एम प्लस एट के फॉर्म में ही हमारा आएगा। तो देखते हैं यहाँ पे सबसे पहले हम पॉसिबल केस जो है हमारा, when r is equal to क्या हो, जीरो हो। जब रिमाइंडर जीरो है तो a is equal to क्या होगा हमारा, b cube plus r। Means क्या आ गया यहाँ पे, a is equal to b की वैल्यू थ्री क्यू प्लस में r की वैल्यू जीरो, तो a is equal to क्या आ गया मेरे पास, थ्री क्यू। अब a क्या था, ओनली पॉजिटिव इंटीजर था, हमने लेना है इसका क्यूब। क्यूब लेना है तो बच्चों क्या करेंगे हम यहाँ पे, cube on both side, cube on both side, बस ये काम करना है और कुछ भी नहीं है क्वेश्चन के अंदर। तो यहां पे करेंगे a का cube is equal to three q का क्यूब, तो क्या आ गया बच्चों, a cube is equal to three का क्यूब क्या होता है, ट्वेंटी सेवन क्यू क्यूब। अब ध्यान से देखो यहां पे नाइन चाहिए हमें, तो हम क्या करेंगे ट्वेंटी सेवन को नाइन के ही फैक्टर में डिवाइड कर लेंगे। तो क्या हो गया, a cube is equal to three into, sorry three नहीं लेंगे, नाइन हमें चाहिए तो nine into three q cube. Clear हो गया, नाइन थ्री जा क्या होता है ट्वेंटी सेवन। अब जो ये थ्री क्यू क्यूब आया है हमारा ये वाला, इसको हम क्या मान लेते हैं, m के इक्वल मान लेते हैं। तो यहां पे क्या लिख देंगे हम, a cube is equal to किसके आ गया हमारा नाइन एम, और m is equal to क्या हो जाएगा हमारा थ्री क्यू क्यूब के, ये लिख देना आपको। तो हमारा जो क्या आ गया, square o cube of any positive integer is in the form of nine m, आ गया ना नाइन एम की फॉर्म में। नेक्स्ट देखते हैं, हमें नाइन एम प्लस वन दिखाना है, उसके लिए हम रिमाइंडर क्या लेके चलेंगे, वन लेके चलेंगे। सेकंड केस, सेकंड केस में क्या हो जाएगा हमारा, when remainder is equal to क्या हो, वन हो, तो a is equal to क्या हो गया बच्चों, थ्री क्यू प्लस वन हो गया। अब यहां पे भी क्या करेंगे हम, क्यूब लेंगे, क्यूब ऑन बोथ साइड, ठीक है। तो यहां पे क्या हो जाएगा, a cube is equal to three q plus one का क्यूब। अब यहां पे a plus B का क्यूब का फॉर्मूला आना चाहिए आपको, क्या होता है a plus B का क्यूब, मैं फॉर्मूला राइट डाउन कर रहा हूं, a cube plus b cube plus three a square b और प्लस में three a b square, this is the formula. तो इसी को हम यूज करेंगे, a की जगह हम थ्री क्यूब पुट करेंगे, b की जगह वन पुट करेंगे, यही काम करना है। तो a cube is equal to किसके आ गया, थ्री क्यू का क्यूब प्लस में वन का क्यूब प्लस में थ्री ए स्क्वायर है, ए स्क्वायर मतलब थ्री इंटू थ्री क्यू का स्क्वायर, और बी की वैल्यू क्या है वन, प्लस में थ्री इंटू ए की वैल्यू क्या है थ्री क्यू इंटू बी की वैल्यू क्या है वन, वन का स्क्वायर करेंगे। तो क्या आ गया यहाँ पे, a cube is equal to three q का क्यूब करेंगे तो क्या हो गया बच्चों ट्वेंटी सेवन क्यू क्यूब, यहाँ पे प्लस में वन प्लस में थ्री का स्क्वायर नाइन, नाइन थ्री जा क्या हो गया हमारा twenty seven q square plus में यहाँ पे थ्री थ्री जा नाइन क्यू।
क्लियर है? तो a cube is equal to क्या आ गया बच्चों, यहाँ पे ट्वेंटी सेवन क्यू क्यूब, यहाँ पे ट्वेंटी सेवन क्यू स्क्वायर और प्लस में नाइन क्यू और प्लस में वन हम ले जाएंगे बैक साइड में। क्लियर? अब देखो हमें किस फॉर्म में लेके आना है, ये नाइन एम प्लस वन की फॉर्म में। तो यहां से देखो मेरा इन सबसे नाइन कॉमन आ रहा है या नहीं आ रहा है, तो नाइन हमने ले लिया कॉमन। यहां पे क्या बच गया, थ्री क्यू क्यूब, यहां से भी नाइन कॉमन जाएगा तो थ्री क्यू स्क्वायर और प्लस में नाइन और लास्ट में क्या रह गया, वन। अब इसको क्या कर लेता हूं मैं, एम एज्यूम कर लेता हूं। तो यहां पे क्या लिखेंगे हम, where m is equal to three q square sorry three q cube plus three q square plus nine, इसको हमने m मान लिया। तो a cube is equal to किसके आ गया हमारा, नाइन एम प्लस वन की फॉर्म में आ गया। यही तो दिखाना था, cube of any positive integer is in the form of nine m plus one. ये भी बात क्लियर होगी। लास्ट केस बच गया हमारा कौन सा, जब रिमाइंडर की वैल्यू हो टू। अब यहां पे क्या लेंगे हम, when remainder is equal to क्या हो टू, तो a is equal to क्या हो जाएगा, बी क्यू प्लस टू। बिल्कुल सिंपल है। अब यहां पे भी क्या लेंगे हम, क्यूब लेंगे, क्यूब ऑन बोथ साइड, दोनों साइड क्या ले लेते हैं हमें, क्यूब ले लेते हैं। तो यहां पे क्या हो जाएगा, a का cube is equal to b की वैल्यू क्या थी हमारी, थ्री क्यू, तो थ्री क्यू प्लस टू का क्यूब। फॉर्मूला हमारे पास है, a की जगह हमें थ्री क्यू पुट करना है, b की जगह टू पुट करना है। तो a cube is equal to क्या आ गया, थ्री क्यू का क्यूब प्लस में टू का cube plus three a square b होता है, तो थ्री इंटू थ्री क्यू का स्क्वायर इंटू टू, फिर प्लस में थ्री इंटू ए की वैल्यू क्या है, थ्री क्यू इंटू बी का स्क्वायर मतलब टू का स्क्वायर। इसको सिंप्लीफाई कर लो तो a cube is equal to क्या आ गया, थ्री का क्यूब करेंगे twenty seven q cube plus में टू का क्यूब क्या होता है एट, प्लस में थ्री का स्क्वायर नाइन, नाइन थ्री जा क्या हो गया बच्चों ट्वेंटी सेवन क्यू स्क्वायर, और इंटू में टू करेंगे तो यहां पे क्या हो जाएगा हमारा फिफ्टी फोर हो जाएगा। क्या हो जाएगा फिफ्टी फोर क्यू स्क्वायर, फिर प्लस में टू का स्क्वायर फोर, फोर थ्री जा ट्वेल्व, थ्री जा थर्टी सिक्स क्यू। क्लियर है। अब यहां पे पावर के अकॉर्डिंग लिख लेते हैं, a cube is equal to twenty seven q cube plus में फिफ्टी फोर क्यू स्क्वायर और प्लस में थर्टी सिक्स क्यू, और लास्ट में क्या है हमारा एट है। अब ध्यान से देखो बच्चों, हमें क्या करना है, इसको नाइन एम प्लस एट के रूप में लेके आना है। तो आगे वाली जो टर्म है इनमें से नाइन कॉमन ले लेते हैं, तो क्या आ गया a cube is equal to nine common, अंदर क्या बच गया थ्री क्यू क्यूब प्लस में नाइन सिक्स का क्या होता है हमारा फिफ्टी फोर, तो यहाँ पे सिक्स क्यू स्क्वायर और नाइन फोर जा क्या होता है थर्टी सिक्स, तो फोर क्यू, और लास्ट में क्या बच गया हमारे पास एट। अब इसको क्या करना है आपको एज्यूम कर लेना है। तो यहां पे क्या लिखेंगे हम, where three q cube plus में six q square plus four q equal to m, जो कि एक पॉजिटिव इंटीजर है। तो हमारा a cube is equal to किस फॉर्म में आ गया, नाइन एम प्लस एट की फॉर्म में। ये तीनों आपको यहां पे शो ऑफ करनी थी। तो यहां पे क्या हो गया, हैंस प्रूव्ड। यही चीज आपने दिखानी थी कि cube of any positive integer is in the form of nine m, nine m plus one और नाइन एम प्लस एट की रूप में। I hope question clear है, कोई भी दिक्कत नहीं होगी, पूरी एक्सरसाइज समझ में आ गई होगी। जहां पे भी डाउट लगे आप मुझसे पूछिए, मैं आपकी हेल्प जरूर करूंगा। आप भी चैनल को सपोर्ट कीजिए क्योंकि ट्वेल्थ तक का सिलेबस आपको Nexa Classes पे मिलता रहेगा। Thank you students for watching Nexa Classes video.